नमस्कार दोस्तों। So friends, All India Institute of Medical Sciences Rishikesh. तो दोस्तों AIIMS RISHIKESH की तरफ से वैकेंसी यहाँ पे आ चुकी है। RICRUITMENT ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी हो चुका है। एम्स की जितनी भी वैकेंसी हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के अधीन यहाँ पे रहती हैं, तो केंद्र सरकार के तहत ये RICRUITMENT यहाँ पे जारी कर दिया गया। इसमें सभी तरीके की पोस्ट यहाँ पे रहेंगी। आप सभी को बताना चाहता हूँ इसमें STAFF NURSE के लिए वैकेंसी है, साथ ही साथ इसमें यहाँ पे लैब टेक्नीशियन की पोस्ट है। इसके साथ साथ यहाँ पे PHARMACIST की वैकेंसी भी यहाँ पे आ चुकी है। साथ ही साथ क्लरिकल पोस्ट भी है, तो lower division clerk, multi tasking staff और भी स्वास्थ्य विभाग के अदर पोस्ट इसमें यहाँ पे शामिल यहाँ पे कर ली गई। नंबर ऑफ वैकेंसी यहाँ पे डिस्कस करते हैं तो बताना चाहता हूँ करीब करीब जो है थ्री फिफ्टी प्लस पोस्ट इसमें यहाँ पे शामिल कर ली गई। साढ़े तीन सौ से भी ज़्यादा इसमें पद यहाँ पे रहेंगे और इसमें मेल कैंडिडेट भी अप्लाई करें, फीमेल कैंडिडेट भी अप्लाई करें। ये दोस्तों All india vacancy रहने वाली है। आप किसी भी राज्य से हैं, किसी भी स्टेट से हैं, ऑल इंडिया कैंडिडेट बिल्कुल आप सभी लोग इसमें यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों इसमें डायरेक्ट ये RICRUITMENT रहने वाला है, मीन्स सीधी भर्ती है। देखिए लिखा भी हुआ है डायरेक्ट, तो ये डायरेक्ट यहाँ पे ये RICRUITMENT यहाँ पे ये रहेगा। और दोस्तों इसके लिए आपको अप्लाई करना है तो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आपको इसमें यहाँ पे फिल करना होगा। पूरी जानकारी वीडियो में कवर करेंगे। सबसे पहले आप चाहें तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं और इसी वीडियो के नीचे जाके सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक कर लीजिए। स्वास्थ्य विभाग की All india vacancy की जानकारी आगे भी पाते रहे। तो बिल्कुल शुरुआत करते हैं अपने अपडेट को, बढ़ते हैं इन्फॉर्मेशन की ओर। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि AIIMS RISHIKESH की ये वैकेंसी है और यहाँ पे देखिए सबसे पहले लिखा है ऑनलाइन एप्लीकेशन, तो ऑनलाइन आवेदन इसमें आपको करना होगा। तीन तरीके के ग्रुप्स की ये वैकेंसी रहने वाली है, तो ग्रुप ए, ग्रुप बी और ग्रुप सी की ये पोस्ट यहाँ पे रहेगी। और इसमें दोस्तों दो तरीके की वैकेंसी है, डायरेक्ट वैकेंसी भी है और डेपुटेशन RICRUITMENT भी यहाँ पे रहने वाला है। तो मैं आप लोगों को इसमें डायरेक्ट वाली इन्फॉर्मेशन दूँगा कि डायरेक्ट यहाँ पे, अ, बेसिस पे जो वैकेंसी है सीधी भर्ती से कौन-कौन सी पोस्ट है। और जैसे कि आपको मालूम है डेपुटेशन बेसिस पे ऑलरेडी वर्किंग होना आप लोगों का यहाँ पे ज़रूरी है, तो इसमें ऑलरेडी वर्किंग कैंडिडेट्स अप्लाई कर पाएँगे। और जो इसकी जो डायरेक्ट वैकेंसी है इसमें सभी तरीके के ऑल इंडिया कैंडिडेट अप्लाई कर पाएँगे, ग्रेजुएशन, डिप्लोमा, सर्टिफिकेट कोर्स सभी कैंडिडेट्स आवेदन कर पाएँगे। तो सबसे पहले दोस्तों हम लोग जो है वैकेंसी टेबल की ओर यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन है Nursing की वैकेंसी की जानकारी आप लोगों को कहाँ दी जा रही, सबसे पहले Nursing की वैकेंसी को हम लोग यहाँ पे डिस्कस कर लेते हैं। तो दोस्तों देखिए सेवेंथ नंबर पे ये वैकेंसी है, पोस्ट का नाम है maternity and child welfare officer, group B की ये पोस्ट है। सैलरी पैकेज करीब करीब इतना आपको मिलेगा, थर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़ अराउंड ये आपको सैलरी मिलने वाली है। देखिए लिखा है डिग्री और diploma in Gnm, तो इसमें डिग्री कैंडिडेट्स भी अप्लाई करें, मीन्स Bsc Nursing कैंडिडेट्स भी अप्लाई करें, और डिप्लोमा मीन्स यदि आप लोग Gnm डिप्लोमा कैंडिडेट हैं आप लोग भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। एक पद इसमें अनरिजर्व कैटेगरी में शामिल यहाँ पे किया गया और इसमें एक्सपीरियंस भी मांगा गया है। डिग्री होल्डर्स के लिए एक साल का और डिप्लोमा होल्डर्स के लिए दो साल का। बाकी इसमें दोस्तों जो है डेपुटेशन बेसिस पे भी वैकेंसी रहने वाली है। तो यहाँ पे देखिए Nursing की डेपुटेशन में कौन-कौन सी पोस्ट है। चीफ Nursing ऑफिसर की है और इसमें एक पद है और इसमें ऑलरेडी वर्किंग कैंडिडेट्स अप्लाई कर पाएंगे। इसके साथ साथ Nursing सुपरिटेंडेंट ये पोस्ट भी है, इसमें तीन पद है, इसमें भी ऑलरेडी वर्किंग और एक्सपीरियंस कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे। तो ये जो पोस्ट ऊपर मैंने आप लोगों को बताई सेवेंथ नंबर पे, इसमें आपको यहाँ पे जो है Bsc और Gnm डिप्लोमा कैंडिडेट आवेदन कर दें और वन ईयर या फिर two year degree diploma candidates के लिए एक्सपीरियंस यहाँ पे ये रहेगा। अब बात करते हैं अगली जो पोस्ट है वो रहेगी हमारी लैब टेक्नीशियन की। तो लैब टेक्नीशियन की पोस्ट कहाँ है, तो बिल्कुल देख सकते हैं नाइनटीन्थ नंबर की पोस्ट है, ये लैब अटेंडेंट ग्रेड टू की रहने वाली है। तो लैब के अंतर्गत ये टेक्नीशियन की पोस्ट हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं, अटेंडेंट का पद है। क्वालिफिकेशन देखिए, सबसे पहले ट्वेल्थ चाहिए साइंस सब्जेक्ट में और इसके बाद diploma in medical lab technology, तो इसमें डीएमएलटी कैंडिडेट बिल्कुल यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। डिजायरेबल बोला गया है दो साल का एक्सपीरियंस, कंपलसरी नहीं बोला गया है, तो एक्सपीरियंस है तो अच्छी बात है, नहीं भी है तो भी बिल्कुल आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। पोस्ट भी अच्छी खासी है, इकतालीस पद इसमें शामिल कर लिए गए, अनरिजर्व के बाईस हैं, ओबीसी के दस हैं, एससी के छः हैं और एसटी के तीन पद इसमें यहाँ पे रहेंगे। तो ये लैब टेक्नीशियन की वैकेंसी की जानकारी हमने यहाँ पे डिस्कस की। अब हम लोग जो है Pharmacist की जो वैकेंसी है, तो Pharmacist की वैकेंसी देखिए ट्वेंटी फोर नंबर पे Pharmacist ग्रेड टू का ये रिक्रूटमेंट है, ग्रुप सी, और इसमें सत्ताईस पद शामिल कर लिए गए, अनरिजर्व के पंद्रह हैं, ओबीसी के सात हैं, एससी के चार हैं, एसटी का इसमें एक पद यहाँ पे रहेगा। और सैलरी पैकेज देखें बीस हज़ार दो सौ रुपये आपको सैलरी मिलेगी, अट्ठाईस सौ रुपये का ग्रेड पे भी मिलने वाला है। डिप्लोमा इन फार्मेसी, तो फार्मेसी में डिप्लोमा कैंडिडेट्स हैं, बिल्कुल अप्लाई कर दें। फार्मेसी काउंसिल में आप लोगों को रजिस्ट्रेशन भी आपको यहाँ पे चाहिए। यदि आपके पास एक्सपीरियंस है तो अच्छी बात है, नहीं भी है तो भी बिल्कुल अप्लाई कर पाएंगे। डिज़ायरेबल बोला गया है, कंपलसरी नहीं बोला गया। कुछ वैकेंसी इसमें दोस्तों ऐसी हैं जिसमें सभी तरीके के कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं। तो जैसे कि देखिए स्टेनोग्राफर की पोस्ट है और स्टेनोग्राफर के भी देखिए अच्छे खासे चौंतीस पद इसमें शामिल कर लिए गए, ट्वेल्थ क्लास पास हो। स्किल टेस्ट के नॉर्म्स आपको बता दिए गए, मीन्स बारहवीं कक्षा पास होना इसमें आप लोगों का यहाँ पर ज़रूरी बोला गया है। फिर जो है स्किल टेस्ट आप लोगों का इसमें कंडक्ट कराया जाएगा, तो इसमें ट्वेल्थ पास होना आप लोगों का कंपलसरी। इसके बाद देखिए ट्वेंटी सिक्स नंबर की पोस्ट है, ये रहेगी अपर डिवीज़न क्लर्क, तो यूडीसी की पोस्ट है और इसमें तीन पद है अनरिजर्व में, सिर्फ डिग्री कैंडिडेट्स इसमें अप्लाई कर सकते हैं। कोई भी ग्रेजुएशन डिग्री है बिल्कुल अप्लाई करें, कंप्यूटर की थोड़ी बहुत नॉलेज आनी चाहिए और इसमें भी स्किल टेस्ट आप लोगों का लिया जाएगा। तो इसमें भी आपको जो है आवेदन कर देना है। साथ ही साथ इसमें यहाँ पे देखिए और भी पोस्ट हैं, जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ। देखिए स्टोर अटेंडेंट, तो इसमें सिर्फ आप लोगों को टेंथ या फिर देखिए आईटीआई इसमें आप लोगों को मांगा जा रहा है। इसमें चालीस पद इसमें शामिल कर लिए गए। दसवीं हो या फिर आईटीआई हो तो दोनों में से कोई भी हो आप लोग इस पोस्ट के लिए अप्लाई कर पाएंगे। इसमें क्वालिफिकेशन में आपको एक्सपीरियंस नहीं चाहिए। यहाँ पे देखिए आर्टिस्ट की पोस्ट भी रहने वाली है, तो डिप्लोमा और सर्टिफिकेट फाइन आर्ट्स में आपके पास है, चौदह पद इसमें आप पे शामिल कर लिए गए। इसमें यहाँ पे देखिए मेडिकल रिकॉर्ड टेक्नीशियन, तो ये पोस्ट भी यहाँ पे आ चुकी है और यहाँ पे Bsc मेडिकल रिकॉर्ड पे होना चाहिए और ट्वेल्थ क्लास पास है, साइंस सब्जेक्ट में डिप्लोमा है, सिक्स मंथ का सर्टिफिकेट कोर्स है मेडिकल रिकॉर्ड कीपिंग का, तो बिल्कुल इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसमें अड़तीस पद हैं। इसमें दोस्तों लोअर डिवीज़न क्लर्क, तो ये पोस्ट भी है, तो लोअर डिवीज़न क्लर्क के बत्तीस पद इसमें है और इसमें सिर्फ ट्वेल्थ क्लास पास होना आपका जरूरी है। तो ये जानकारी इसमें मैंने आपको यहाँ पे दे दी। वार्डन की पोस्ट भी इसमें आप पे रहेगी, इसमें दस पद हैं, ग्रेजुएशन मांगा गया है, दो साल का वर्किंग एक्सपीरियंस भी मांगा गया है। इसके बाद टेक्निकल ऑफिसर, तो देखिए डेंटल में है और टेक्निकल ऑफिसर ऑप्थेल्मोलॉजी में यहाँ पे रहेगा, तो संबंधित में ही आपको यहाँ पे डिप्लोमा चाहिए और Bsc कोर्स इसमें आप लोगों से मांगा जा रहा है। दोनों में चार चार पद इसमें शामिल कर लिए गए हैं। स्टोर कीपर, तो स्टोर कीपर के यहाँ पे देखिए बीस पद हैं, डिग्री चाहिए आपको और कोई भी ग्रेजुएशन डिग्री हो और पोस्ट ग्रेजुएट हो या फिर डिप्लोमा हो या फिर बैचलर डिग्री है इसी फील्ड में बिल्कुल अप्लाई करें। इसके बाद स्पीच पैथोलॉजिस्ट, तो इसमें यहाँ पे B A S L P, तो ये कैंडिडेट्स इसमें अप्लाई कर पाएंगे यदि आपके पास ये कोर्स है और इसमें एक पद अनदर में शामिल कर लिया गया है। इसके बाद मैं आपको बता देता हूँ फार्मे साइकेट्रिक सोशल वर्कर, तो M A M S C degree psychology में, साइकेट्रिक सोशल वर्क में पाँच साल का एक्सपीरियंस चाहिए, इसमें तीन पद हैं। एडमिन की पोस्ट है, इसमें B B tech M C A दो साल के एक्सपीरियंस के साथ I T में आपके पास स्पेशलाइजेशन है, बिल्कुल अप्लाई करें, एक पोस्ट इसमें शामिल की गई। इसमें फिजियोथेरेपिस्ट की वैकेंसी भी आ चुकी है, इसमें देखिए चार पद हैं फिजियोथेरेपिस्ट के, इसमें बैचलर डिग्री तो बीपीटी कैंडिडेट्स अप्लाई कर सकते हैं, दो साल का एक्सपीरियंस इसमें आप लोगों को मांगा जा रहा है। और यहाँ पे देखिए डिप्लोमा यदि आपके पास है रिहैब का पाँच साल के एक्सपीरियंस के साथ, तो भी बिल्कुल आप लोग जो है और यहाँ पे आपको रजिस्ट्रेशन में चाहिए फिजियोथेरेपी काउंसिल में, बिल्कुल आप लोग जो है आवेदन कर पाएंगे। मेडिकल रिकॉर्ड ऑफिसर, तो ये पोस्ट भी आ चुकी है, इसी में आप लोगों को यहाँ पे क्वालिफिकेशन चाहिए। इसके साथ साथ legal assistant, biomedical engineer, audiologist और यहाँ पे देखिए लॉ ऑफिसर और डाइटिशियन और असिस्टेंट स्टोर ऑफिसर, ये पद भी इसमें यहाँ पे रहेंगे। देखिए वैकेंसी इसमें काफ़ी यहाँ पे ज़्यादा इंट्रोड्यूस की गई हैं, तो मैंने आप लोगों को डायरेक्ट जो रिक्रूटमेंट है उसकी जानकारी आपको दे दी। डेपुटेशन में यदि आप लोग ऑलरेडी वर्किंग हैं तो आप लोग जो है डेपुटेशन वाली वैकेंसी भी इसमें आप लोग देख लेना।
अब दोस्तों हम लोग यहाँ पे आ चुके हैं एम्स जो ऋषिकेश की जो ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पे हम लोग उसको यहाँ पे ओपन कर लिया है। जॉब्स के सेक्शन में आप लोगों को यहाँ पे जानकारी मिल जाएगी। यहाँ पे देखिए जॉब्स का ये सेक्शन है, इस पर आप लोग यहाँ पे क्लिक कर देंगे। इस तरीके से ये पेज आप लोगों को यहाँ पे ओपन होता हुआ नज़र आ जाएगा। यहाँ पे लिखा है ओल्ड एडवर्टीज़मेंट, तो यहाँ पे आप लोगों को ये नोटिफिकेशन मिल जाएगा जो मैंने आपको रीड करके बताया। और यहीं पे आप लोग देखें एप्लीकेशन की लिंक, तो ये लिंक आपको यहाँ पे दे दी गई, इस पर क्लिक कर देंगे, फॉर्म आपका यहाँ पे ओपन हो जाएगा। देखिए 10 फरवरी से 27 मार्च के बीच आप लोगों को अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म आपको यहाँ पे फिल कर देना होगा। और ये वैकेंसी देखिए पहले भी रिलीज़ की गई थी, अब दोबारा से इसको रीओपन यहाँ पे की जा रही है और रीओपन के जो है नोटिस आप लोगों को इसमें यहाँ पे दे दिए गए हैं। और यहाँ पे ऑलरेडी जो रूल्स एंड रेगुलेशन है अलग से नोटिस आपको इसमें यहाँ पे निकाल के बता दिए गए हैं। और ओल्ड कैंडिडेट्स के लिए भी यदि आप लोगों ने इससे पहले अप्लाई किया था तो ओल्ड कैंडिडेट्स के लिए भी इन्फॉर्मेशन है, तो ये जानकारी भी इसमें आप लोग अपने यहाँ पे चेक यहाँ पे कर सकते हैं। तो 27 मार्च अप्लाई करने की लास्ट डेट ये रहने वाली है। ऑल इंडिया कैंडिडेट्स इसमें आप पे अप्लाई कर दें और इसमें फ़ीस का पेमेंट भी आपको करना होगा, तो जो भी रेलेवेंट फ़ीस है पोस्ट वाइज आपको वो पे आपको यहाँ पे करनी होगी। ये अपडेट कैसा लगा, आप चाहें तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ऑल इंडिया इसी तरीके से Nursing और पैरामेडिकल स्टाफ की वैकेंसी की जानकारी पाते रहें। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much.